यहाँ का जो दुर्गा पंडाल है ये पूरा झंडे के थीम पे बनाया गया है। झंडे का जो कलर होता है तिरंगे झंडे का, उसी में पूरा डिजाइन किया गया है। ये देखिए इस तरह का दुर्गा पंडाल है यहाँ का, चांदनी चौक का सामने जो बनाया गया है, बहुत खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ कुर्सी वगैरह लग रहा है। सामने बना है पंडाल। और चलिए चलते हैं अंदर और जाके दिखाता हूँ मैं आपको। इस तरह से सभी लोग दर्शन करने गए हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। दोस्तों आज मैं आपको ambikapur के बहुत सारे दुर्गा पंडाल दिखाने वाला हूं। बहुत सारे जो दुर्गा पंडाल बने हुए हैं अच्छे अच्छे, उन सभी को दिखाने वाला हूं और दर्शन कराने वाला हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो आप वीडियो में शुरू से लेकर आखिरी तक बने रहिएगा। और आप मेरे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा। हम चौक पहुँच चुका हूँ और पीछे पंडाल है दुर्गा पंडाल, तो चलिए चलते हैं और जाके दिखाता हूँ आपको और दर्शन कराता हूँ। सामने बना है पंडाल और चलिए चलते हैं अंदर और जाके दिखाता हूँ मैं आपको। इस तरह से सभी लोग दर्शन करने गए हैं, दर्शन कर करके आ रहे हैं। ये देखो कैलाश पर्वत तरह से इसको डिजाइन किया गया है पूरा, ये देखिए। और चलिए चलते हैं अंदर। इस तरह का लाइटिंग है, इधर से जाना है शायद, सभी लोग जा रहे हैं दर्शन करने के लिए। भीड़ बहुत ज़्यादा है तो चलते हैं। चलिए, तो बहुत लोग दर्शन करने के लिए सभी भक्तगण पहुँच रहे हैं। और इस तरह का यहाँ लाइटिंग किया गया है, सजावट है, ये देखिए पूरा। और ऐसे हम लोग गुफा के अंदर से जा रहे हैं माता रानी का दर्शन करने के लिए। इस तरह का बना हुआ है, देख सकते हैं। हाइट थोड़ा छोटा है, ऐसे झूम करके जाना पड़ेगा, लेकिन चलिए चलते हैं। और पूरा ब्लू ब्लू लाइटिंग किया गया है, सब ये जा रहे हैं दर्शन करने के लिए, ये देखिए। और उधर म्यूजिक चल रहा है, तो पता नहीं व्लॉग करते बनेगा कि नहीं। ये दोस्तों यहाँ पे वैष्णो माता का दर्शन कीजिए आप, यहाँ से इस तरह से सजाया गया है और वैष्णो देवी माँ को बैठाया गया है, इस तरह से सजाया गया है। ये देखिए माता वैष्णो देवी का दर्शन कर सकते हैं आप यहाँ से। जय माता दी। चलिए चलते हैं इधर पंडाल देखने के लिए। तो हम लोग पहुँच चुके हैं पंडाल में। ये देखिए यहाँ का ये दुर्गा पंडाल है इस तरह का, और बहुत लोग दर्शन करने के लिए आए हैं। और सामने जाके मैं मूर्ति दिखाता हूँ आपको। इधर सभी कोई दर्शन कर रहे हैं। इधर देखिए माता रानी का दर्शन कर सकते हैं आप, इस तरह का माता रानी का प्रतिमा है। अंदर में माता रानी की बहुत बड़ी प्रतिमा है, आप यहाँ से माता रानी का दर्शन कर सकते हैं। और बहुत प्यारा लग रहा है मूर्ति, इस तरह से सजाया गया है। ऊपर देखिए लाइटिंग वगैरह हुआ है और ये बहुत ही ज़्यादा हाइट है माता रानी का, बहुत बड़ी मूर्ति है ये देखिए। और इधर बहुत लोग दर्शन करने आए हैं। इस तरह का अंदर में पंडाल है, इस तरह से सजाया गया है। जय माता दी।
तो दोस्तों ये बाहर जाने का रास्ता है, ये देखिए इस तरह से रास्ता बनाया गया है जाने का गुफा के अंदर। उधर से घुसे थे हम लोग और अभी इधर से निकल रहे हैं दर्शन करके। तो ये देखिए इस तरह का पूरा पंडाल है और हम लोग अभी दर्शन करके निकल रहे हैं। और इधर देखिए सब अभी दर्शन करने के लिए जा रहे हैं, इधर से घुसे थे। हूँ अभी बिलासपुर चौक के दुर्गा पंडाल में और यहाँ का दुर्गा पंडाल किस तरह का बना है मैं आपको दिखाता हूँ और दर्शन कराता हूँ। बिलासपुर का बिलासपुर चौक वाला दुर्गा पंडाल है, ये देखिए इस तरह से बना हुआ है, सजा हुआ है। और चलिए जा कर के दर्शन करते हैं। तो इधर अभी आरती का टाइम हो रहा है तो पूजा के लिए सभी आए हुए हैं और यहाँ से माता रानी का आप दर्शन कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह का मूर्ति है यहाँ का, घर बैठे आप दर्शन कीजिए। जय माता दी। हम लोग आए हैं दर्री पारा का जो दुर्गा पंडाल है वहाँ दर्शन करने के लिए और इस तरह का पंडाल है, ये देखिए, और सजाया गया है, बहुत अच्छा लग रहा है अंदर में। तो चलिए जाके दर्शन करते हैं और आपको भी कराते हैं। ये देखिए माता रानी का आप दर्शन कर सकते हैं यहाँ से। जय माता दी। ये दर्री पारा के दुर्गा माता हैं, ये देखिए घर बैठे दर्शन कीजिए। जय माता दी। अभी आ चुका हूँ ambikapur के बाबू पारा वाले मोहल्ला का जो दुर्गा पंडाल है वहाँ, और यहाँ का पंडाल का जाके अभी दर्शन करते हैं और आपको भी कराता हूँ। तो इस तरह का लाइटिंग वगैरह हुआ है और चलिए सामने से दिखाता हूँ। ये बाबू पारा का दुर्गा पंडाल है, इस तरह से सजाया गया है। आज यहाँ जगराता वगैरह होगा तो उसके लिए मंच बन रहा है। और चलिए दर्शन करके आते हैं पंडाल का इस तरफ।
अग्निवर्जो ज्योतिर्वर्जो सूर्यो ज्योति ज्योति स्वाहा। दीपं दर्शयामि। माँ जगदम्बिके नमः। कर्पूर ज्योति समुत्पन्नं ग्रहणात् परमेश्वरी जले निषेधले करणम्।
अभी पहुंच चुका हूं सदर रोड वाले दुर्गा पंडाल का दर्शन करने के लिए और साथ में भैया भी हैं, इन्हीं के साथ घूम रहा हूं। और चलिए आपको जाके दर्शन कराता हूं यहाँ के दुर्गा पंडाल का। ambikapur का सदर रोड है, इस तरह से सजा है पूरा दुर्गा पूजा में। और यहाँ पे इस तरह का एक पंडाल बनाया गया है, अंदर मूर्ति विराजमान है। तो चलिए जाके दर्शन करते हैं, बहुत लोग जा रहे हैं। आप माता रानी का दर्शन कर सकते हैं। ये सदर रोड की प्रतिमा है माता रानी की, इस तरह से है, काफ़ी खूबसूरत लग रही है। ये देखिए, जय माता दी। अभी आ चुका हूँ जयस्तंभ चौक और जयस्तंभ चौक का पंडाल चलते हैं और दर्शन करते हैं। यहाँ बहुत भीड़ है, लोग दर्शन करने के लिए आए हुए हैं और लाइटिंग वाइटिंग सब साइड से हुआ है। ये पंडाल है, तो चलिए जाकर दर्शन किया जाए माता रानी का। और बहुत लोग दर्शन कर करके आ रहे हैं, इधर भंडारा बट रहा है, तो चलिए चलते हैं दर्शन करने के लिए। ये देखिए, ये है माता रानी का दरबार और इस तरह की प्रतिमा है, देख सकते हैं माता रानी का जयस्तंभ चौक में। और ये ऊपर में जो सजाया गया है लालटेन वगैरह का, ये बहुत प्यारा लग रहा है देखने में। ये देखिए जयस्तंभ चौक की प्रतिमा है, आप देख सकते हैं माता रानी का, और दर्शन कर सकते हैं इस तरह से। और यहाँ लालटेन वगैरह से सजाया गया है। यहाँ मस्त डेकोरेशन किया गया है और दर्शन हो गया यहाँ का भी। और जो ऊपर में जो डेकोरेशन हुआ है लालटेन वगैरह का और घंटी वगैरह लगाए हैं, वो बहुत प्यारा लग रहा है देखने में, मज़ा आ गया। तो चलिए चलते हैं हम दूसरे तरफ दर्शन करने के लिए। मैं पहुंच चुका हूं गुदड़ी चौक का जो दुर्गा पंडाल है वहां का दर्शन करने के लिए। और बहुत मस्त सजाया गया है यहाँ पर, एक नंबर लाइटिंग वगैरह किया गया है। पंडाल बहुत अच्छा बना है, दिखाता हूँ मैं आपको।
মা দুর্গার আগমনে উল্লাসে আলিঙ্গনে মহামারী মুছে যাবে আজ। ঢাকের পিঠে পড়লো কাঠি, পুজো হোক জমজমাটি, নতুন সাজে সেজেছে আকাশ।
মা দুর্গার আগমনে উল্লাসে আলিঙ্গনে মহামারী মুছে যাবে আজ। ঢাকের পিঠে পড়লো।
आ चुका हूँ चौपाटी में और यहाँ पे चैतन्य देवियों की भव्य झांकी निकाली गई है। तो झांकी दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए यहाँ देखने के लिए कितना भीड़ हुआ है, सभी कोई देख रहे हैं इस तरह से। और उधर देखिए झांकी।
जन जन का कल्याण करे तू शिव की शक्ति है नारी। जन जन का कल्याण करे तू शिव की शक्ति है नारी, सदा रहेगी सृष्टि सारी।
चैतन्य देवियों की भव्य झांकी निकाली गई है और इधर सब देख रहे हैं खड़े होके चौपाटी में। ये देखिए किस तरह का भीड़ है। और यहाँ नीचे शिवलिंग में जल चढ़ रहा है।
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की ओर से
चैतन्य देवियों की भव्य झांकी निकाली गई है, आपने देखा जैसा कि। और यहाँ खुद जो कन्या होती है खुद बैठी होती है, मूर्ति वगैरह नहीं होते हैं, लड़कियों के द्वारा झांकी निकाला जाता है और पूरा बैठे रहते हैं।
सृष्टि दर्शन आध्यात्मिक दर्शनालय म्यूजियम का निर्माण किया गया है। यह उड़ीसा के कलाकारों।
मैं अभी आया हूँ ambikapur के चांदनी चौक वाले दुर्गा पंडाल में और यहाँ का पंडाल भी बहुत अच्छा बना है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह का पंडाल बना है। चांदनी चौक है और पूरा लाइटिंग वाइटिंग मस्त किया गया है इस तरह का। और इधर पूरा पेड़ वगैरह में लाइटिंग कर दिए हैं। सामने गेट है यहाँ, ये देखिए इस तरह का चांदनी चौक का। और उधर दुर्गा पंडाल है। तो चलिए चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरह का दुर्गा पंडाल है यहाँ का चांदनी चौक का। सामने जो बनाया गया है बहुत खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ कुर्सी वगैरह लग रहा है, जगराता है यहाँ। तो चलिए जाके दर्शन करते हैं। तो भाई पंडाल बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, एक नंबर लग रहा है देखने में, गजब का। और इधर कुछ इधर जगराता प्रोग्राम होने वाला है, उसके लिए बना है स्टेज, कुर्सी वगैरह लग रहा है। तो चलिए दर्शन करते हैं जाके माता रानी का। दोस्तों ambikapur के दुर्गा पंडाल कुछ इस तरह के बने हुए हैं जैसे कि मैंने आपको दिखाया। और बहुत प्यारे प्यारे दुर्गा पंडाल सुंदर सुंदर बने हुए हैं। एक दुर्गा पंडाल केदारनाथ वाला है, उसका मैं अलग से एक वीडियो बनाया हूँ, वो डल चुका है, वो देख सकते हैं। बाकी जितना दुर्गा पंडाल था उसको एक ही वीडियो में डाल दिया हूँ। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए। आपके साथ मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक ले बाय। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।